Hello dear students, welcome my YouTube channel skill classes में। आज हम आपको पढ़ा रहे हैं class 6th की math एक्सरसाइज ये 5.3 है और क्वेश्चन नंबर है फोर्थ। प्रीवियस वीडियो में क्वेश्चन नंबर थर्ड तक कंप्लीट करवा चुके हैं। अगर अभी तक आप वीडियो नहीं पढ़ पाए हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट की लिंक मिल जाएगी, जहां से आप सभी वीडियो पढ़ सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्थ हमसे क्या कह रहे हैं, अरेंज इन असेंडिंग ऑर्डर, यानी यहाँ पर कुछ फ्रैक्शन नंबर दिए गए हैं जिन्हें हमें असेंडिंग ऑर्डर पे राइट करना है। असेंडिंग ऑर्डर मीन्स छोटे से बड़े की ओर, यानी smallest to greatest numbers write करने को हम असेंडिंग ऑर्डर कहते हैं। ये आप लोग भी जानते हैं। चलिए नंबर्स राइट करते हैं, कैसे राइट करेंगे। देखिए असेंडिंग ऑर्डर में क्या हुआ था कि पहले आप ऐसे नंबर जानते थे कि नंबर्स कैसे हम असेंडिंग ऑर्डर पे राइट करते हैं, लेकिन यहाँ पर क्या दिए, फ्रैक्शन नंबर दिए गए, तो बिल्कुल इजिली है। अगर देखिए यहाँ पे डिनोमिनेटर नंबर सेम हो, देखिए जैसे five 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 मिल रहा है, यानी न्यूमरेटर नंबर तो डिफरेंट हो, उससे हमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन डिनोमिनेटर नंबर सेम होना चाहिए। अगर डिनोमिनेटर नंबर सेम हो तो आप जो ये न्यूमरेटर के नंबर दिख रहे हैं इनको आप देखकर समझकर असेंडिंग ऑर्डर पे राइट कर सकते हैं। बस यही आपको ध्यान रखना। जैसे देखिए यहाँ पे वन सबसे स्मॉलेस्ट नंबर है तो वन अपॉन फाइव क्या लिखेंगे, सबसे पहले लिखेंगे। इसके बाद क्या लिखेंगे, इसके वन अपॉन फाइव के बाद हमारा देखिए फोर अपॉन फाइव है तो फोर अपॉन फाइव नोट करेंगे। इसके बाद देखिए सेवन अपॉन फाइव है तो सेवन अपॉन फाइव लिखेंगे। इसके बाद देखिए एट अपॉन फाइव है तो ये लिख लेंगे, फिर नाइन अपॉन फाइव है तो ये नोट कर लीजिए, और फिर इसके बाद है इलेवन अपॉन फाइव, ये आप नोट कर लीजिए। That is a ये असेंडिंग ऑर्डर हो गया, that is a ये है आपका करेक्ट आंसर। तो I hope ये क्वेश्चंस आपको क्लियर हो गए, बिल्कुल डाउट्स भी नहीं होंगे और बिल्कुल इजीली है। अगर आपके डिनोमिनेटर नंबर सेम हो तो जो न्यूमरेटर के नंबर दिए जाए आप उन नंबर्स को देखकर समझकर बस असेंडिंग ऑर्डर पे राइट कर दिए, यानी smallest to greatest number write करने को ही हम क्या कहते हैं, असेंडिंग ऑर्डर कहते हैं। तो I hope ये क्वेश्चन क्लियर हो गए और अभी वीडियो पूरा देखिए क्योंकि नेक्स्ट क्वेश्चन जो बी नंबर है वो थोड़ा सा डिफिकल्ट है और उसमें आपको प्रॉब्लम हो सकती है, इसलिए पहले बी क्वेश्चन को बहुत ध्यान से पढ़ लीजिए जिससे आपको ये जो डाउट्स हैं वो भी आपके दूर हो जाए। तो बी क्वेश्चन पे जरूर ध्यान दीजिए। देखिए बी क्वेश्चन थोड़ा सा डिफरेंट है और है उसी तरह, लेकिन थोड़ी सी प्रॉब्लम आप लोगों को हो सकती है, इसलिए इस क्वेश्चन पे जरूर ध्यान दीजिए। Thirty one upon five, thirty one upon two, इसके बाद देखिए यहाँ पे दिया गया थर्टी वन अपॉन टेन और नेक्स्ट है आपका थर्टी वन अपॉन सेवन, इसके बाद है थर्टी वन अपॉन फोर और इसके बाद है थर्टी वन अपॉन एट। तो देखिए बी क्वेश्चन है, बी क्वेश्चन पे बहुत जरूर ध्यान दीजिए, बहुत बच्चे गलतियां करते हैं और आप भी गलती कर सकते हैं, इसलिए बी क्वेश्चन को जरूर से ध्यान रखिए। मैथ्स की PDF की लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। सभी मैथ्स के क्वेश्चन पढ़ते हो और मेरे सोल्यूशन को समझते हुए आप सभी क्वेश्चन भी लगा सकते हैं। तो देखिए जैसे असेंडिंग ऑर्डर है वैसे डिसेंडिंग ऑर्डर भी कर सकते हैं। डिसेंडिंग ऑर्डर होता तो यहाँ पर बड़े से छोटे की ओर लिख देते, वो डिसेंडिंग ऑर्डर होता। तो जो, जो कॉन्सेप्ट मैंने इसमें पढ़ाया असेंडिंग ऑर्डर के लिए, सेम वही कॉन्सेप्ट है डिसेंडिंग ऑर्डर के लिए, लेकिन इस कॉन-, इस कॉन्सेप्ट में ये जो बी क्वेश्चन है इसमें थोड़ा सा चेंज हो जाता है, तो इस पर आप जरूर ध्यान दीजिएगा।
देखिए इसमें कैसे करेंगे, इसमें हमने बताया जो एक क्वेश्चन था इसमें डिनोमिनेटर नंबर थे जो सेम थे, तो क्या करते थे कि न्यूमरेटर नंबर देखकर हम लोग असेंडिंग ऑर्डर और डिसेंडिंग ऑर्डर बता सकते हैं। लेकिन यहाँ पर क्या है कि देखिए ये न्यूमरेटर नंबर सेम हो गए, इस क्वेश्चन में क्या हुआ है, न्यूमरेटर नंबर सेम हो गए, तो हमें क्या करना होगा, डिनोमिनेटर नंबर देखकर बताने होंगे। लेकिन अभी रुकिए, बहुत ध्यान से समझिए इस क्वेश्चन में करना कैसे होगा। अगर न्यूमरेटर नंबर सेम हो तो डिनोमिनेटर नंबर देखकर मत राइट कर दीजिएगा कि पहले आप टू, अ, थर्टी वन अपॉइंट टू लिख दीजिए, फिर इसके बाद आप थर्टी वन अपॉइंट फोर लिख दीजिए, फिर थर्टी वन अपॉइंट सेवन लिख दीजिए, मतलब ऐसे ना मत राइट करिए बिल्कुल भी, ये रॉन्ग है। क्या करना होगा, इसमें जो ग्रेटर नंबर होगा वही सबसे स्मॉलेस्ट नंबर होगा। तो सबसे पहले आपको क्या राइट करना होगा, थर्टी वन अपॉइंट टेन। ये ध्यान रखिएगा, ये असेंडिंग ऑर्डर हम राइट करवा रहे हैं। क्या करवा रहे हैं, असेंडिंग ऑर्डर। असेंडिंग ऑर्डर पे ध्यान रखिएगा हमेशा कि अगर न्यूमरेटर नंबर इक्वल हो तो जो जो नम, जो fraction सबसे यहाँ पर डिनोमिनेटर नंबर जो सबसे बड़ा नंबर होगा, ग्रेटेस्ट नंबर होगा, वही सबसे स्मॉलेस्ट नंबर होगा। इसलिए थर्टी वन अपॉइंट टेन लिखेंगे, फिर कॉमा लगाएँगे, फिर थर्टी वन अपॉइंट एट लिखेंगे, फिर इसके बाद थर्टी वन अपॉइंट सेवन लिखेंगे, फिर इसके बाद थर्टी वन अपॉइंट फाइव लिखेंगे, फिर थर्टी वन अपॉइंट फोर लिखेंगे, इसके बाद थर्टी वन अपॉइंट टू लिखेंगे। यानी ये है आपका असेंडिंग ऑर्डर। ये ध्यान रखिए, ये डिसेंडिंग ऑर्डर नहीं हुआ है, ये है ascending order. That is a right answer. ठीक, और इसी में हम आपको पढ़ा देते हैं डिसेंडिंग ऑर्डर। अब डिसेंडिंग ऑर्डर होता तो क्या होता, जो नंबर इसमें fraction स्मॉलेस्ट होता वही ग्रेटेस्ट होता। इसका मतलब उसमें क्या होता, थर्टी वन अपॉइंट टू, इसके बाद फिर थर्टी वन अपॉइंट फोर, फिर थर्टी वन अपॉइंट फाइव, फिर थर्टी वन अपॉइंट सेवन, इसके बाद थर्टी वन अपॉइंट एट और इसके बाद थर्टी वन अपॉइंट टेन। ये है डिसेंडिंग ऑर्डर, ध्यान रखिएगा, ये है डिसेंडिंग ऑर्डर और ये है क्या है, असेंडिंग ऑर्डर। तो असेंडिंग ऑर्डर पे ध्यान समझ लीजिएगा कि जो भी ग्रेटर नंबर है वही सबसे स्मॉलेस्ट नंबर है। और इस पर ध्यान रखिएगा जो स्मॉलेस्ट नंबर होगा वही सबसे क्या है, ग्रेटर नंबर है। तो बस इस बात पे थोड़ा कॉन्सेप्ट पे ध्यान रखिएगा। इसीलिए हम आपसे कह रहे थे कि पूरा वीडियो देखिए जिससे क्वेश्चन आपके क्लियर हो जाए और ए बी आई होप दोनों आपको क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। बाकी देखिए सी डी ई क्वेश्चन बिल्कुल सेम ऐसे ही है और आप इसी तरह के क्वेश्चन बिल्कुल इजीली तरीके से कर सकते हैं। तो I hope C D E हम ड्रॉप करवा रहे हैं, ये आप होमवर्क पे करिएगा। कोई प्रॉब्लम क्वेरीज हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिख सकते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट पार्ट में। सॉरी, मैं इसमें क्वेश्चन नंबर फाइव भी पढ़ा सकता हूं, तो आप इसको क्वेश्चन नंबर फाइव भी पढ़ लीजिए क्योंकि इजीली है। और ये क्वेश्चन नंबर फाइव मैं क्वेश्चन नंबर टू की तरह ही पढ़ा सकता हूँ क्योंकि मैं प्रीवियस वीडियो में पढ़ा चुका हूँ। तो आप ये क्वेश्चन नंबर फाइव यहाँ पर पढ़ सकते हैं, इसको पढ़ लीजिए।
इससे आपके कोई डाउट्स ना क्लियर हो जाए और क्वेश्चन नंबर फाइव भी आपके क्लियर हो जाए। वीडियो पसंद आते जाए तो लाइक जरूर करते चलिए। आप हमारे चैनल पर नए हो, अभी तक आपने सब्सक्राइब न किया हो, सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, बेल आइकन ऑल पर प्रेस कर लीजिए, जिससे आपको नेक्स्ट वीडियो की भी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए इसमें क्वेश्चन नंबर फिफ्थ हमसे क्या कर रहे हैं और बिल्कुल इजिली है, तो आप क्वेश्चन फिफ्थ क्लियर कर लीजिए। देखिए इसमें पूछ रहे हैं व्हिच इज ग्रेटर, यानी कौन सा फ्रैक्शन क्या है, ग्रेटर है। तो बिल्कुल इजिली तरीके से आप बता सकते हैं। ठीक है, देखिए ध्यान से पढ़िए। देखिए इसमें एक नंबर हमें दिया गया, फ्रैक्शन दिया six upon seven, in bracket दे दिया गया वन अपॉन एट, और आपसे सिर्फ ये पूछ रहा है व्हिच इज अ ग्रेटर, यानी इन दोनों में से कौन सा फ्रैक्शन क्या है, ग्रेटर है। तो बिल्कुल मैं आपको शॉर्टली ट्रिक भी पढ़ा रहा हूं, उस पर ध्यान दीजिए। हमेशा क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करिए। जब आपको हमेशा ये ग्रेटर देन पूछे, लेस देन पूछे, इक्वल टू पूछे, तो आप इस ट्रिक बिल्कुल फॉलो कर सकते हैं। क्या करिए, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन, एट सिक्स क्या होगा, फोर्टी एट, फोर्टी एट नोट कर लीजिए, और सेवन वन जा सेवन। देखिए ऐसे एट सिक्स जा फोर्टी एट, जो फोर्टी एट लिखेंगे तो इस साइड लिखेंगे, और सेवन वन जा सेवन, तो आप इस साइड नोट करेंगे। ठीक, अब सेवन और फोर्टी एट में कौन सा नंबर ग्रेटर है, तो सिक्स अपॉन सेवन ग्रेटर है, तो दैट इज मीन्स आप ग्रेटर देन साइन लगा दीजिए। और ये आप, ये तो नंबर इरेजर नंबर है, ये तो ऐसे शॉर्टली रफली नंबर है, इसको आप इरेज भी कर सकते हैं या आप इसको कट भी कर सकते हैं, तो ये तो रफली वर्क है। तो that is a six upon seven, तो आप लिख भी सकते हैं कि six upon seven is a greater number, that is answer. तो आई होप ये क्वेश्चन आपको क्लियर हो गए, कोई डाउट्स भी नहीं होंगे। एक क्वेश्चन पे हम आपको और पढ़ा रहे हैं, तो इस पर भी ध्यान दीजिए अगर आपको प्रॉब्लम हो रही हो। Eight upon nine in brackets और थ्री अपॉन इलेवन, क्या है इजिली ट्रिक, बिल्कुल इजिली ट्रिक है। क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करिए, इलेवन एट जा एट्टी एट, तो आप इस, इस साइड नोट करेंगे इलेवन एट जा एट्टी एट और नाइन थ्री जा क्या नोट करेंगे ट्वेंटी सेवन। अब देखिए एट्टी एट और ट्वेंटी सेवन में ग्रेटर नंबर कौन सा है, तो एट्टी एट क्या है, ग्रेटर नंबर है, दैट मीन्स ये एट अपॉन नाइन क्या है, ग्रेटर नंबर। तो आप इस तरह ओपन साइन, ये देखिए ध्यान रखिएगा, हमेशा बहुत बच्चे गलती करते हैं, ये जिस तरफ ग्रेटर नंबर हो उस तरफ आप ओपन साइन लगाएंगे, वो है that is means greater number, that is answer. ये आपका रफली वर्क है, जिसको आप रफ में इरेज भी कर सकते हैं, कट भी कर सकते हैं, या पेंसिल से पहले आप सोल्यूशन कर लीजिए, इसके बाद इरेज कर दीजिए, इरेज कर दीजिए, दैट इज आंसर। तो आई होप ये ए बी दो भी डाउट्स जो भी होंगे वो भी क्लियर हो गए। बाकी इसमें सी डी ई क्वेश्चन है, तो ये आप होमवर्क पे करिएगा, इसलिए क्वेश्चन ड्रॉप करवा रहे हैं। मैथ्स की PDF की लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, वहां से आप डाउनलोड भी कर सकते हो, सभी मैथ्स से क्वेश्चन पढ़ सकते हो। कोई प्रॉब्लम क्वारीज हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिख सकते हैं। तो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आए होंगे। वीडियो पसंद आते जाए लाइक तो आते जाए तो लाइक जरूर करते चलिए, और हमारे चैनल पर नए हो अभी तक आपने सब्सक्राइब ना किया हो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, बेल आइकन ऑल पर प्रेस कर लीजिए, जिससे आपको नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स पे नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट पार्ट में। Thanks for watching this video.